Pal Pal News के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. भारतीय जासूस पार्टी, जी हां, मैं बात कर रहा हूं भारतीय जनता पार्टी की, जिसे आपकी जिंदगी में दखल देना है, उसे ये जानना है कि आपके बेडरूम में क्या चल रहा है, उसे ये जानना है कि आप फोन पर कब किससे क्या बातें कर रहे हैं, उसे ये भी जानना है कि आप किससे क्या चैट कर रहे हैं, जिससे वो आपकी जासूसी करा रही थी, जिसके लिए सामने आए 40 पत्रकारों के नाम भी हैं, 3 विपक्ष के नेता भी हैं और साथ ही साथ 2 खुद के मंत्री भी हैं और एक जज इसमें शामिल है। जैसा कि ये खुलासा हुआ तो हर जगह हंगामा मचा हुआ है और भारतीय जासूस पार्टी के लिए जमकर के विरोध हो रहा है। जहां ये दावा किया जाता था कि मोदी सरकार बढ़िया काम कर रही है, ये उनकी बहादुरी के और जो कारनामे हैं उनकी जीती जागती तस्वीर है। जब कुछ ना कर पाए तो हमने जासूसी कांड करा दिया, जिसमें हर किसी को निशाना बनाया जा सके, क्योंकि जो आवाज उठ रही है उसे दबाने के लिए उसके बेडरूम की तस्वीरें सार्वजनिक करने तक की धमकी दी जाए, उसको डराने के लिए तमाम हथकंडों का इस्तेमाल किया जाए। और जब सवाल पूछा जाए कि बताइए और देश यूज कर रहे हैं, हमने कर लिया तो क्या कर लिया, जब काउंटर अटैक हो तो बातों को घुमाने का सिलसिला भी मोदी सरकार को बखूबी आता है। यहां तो सड़क से लेकर के संसद तक मोदी सरकार घिरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि कल यूथ कांग्रेस ने दिल्ली में संसद भवन को घेरा और जबरदस्त प्रोटेस्ट किया मोदी सरकार के खिलाफ, तो वही तस्वीरें संसद के अंदर से भी आई। और संसद के अंदर से आती हुई तस्वीरों पर जहां डंके की चोट पर यह दावा किया जाता था कि मोदी जी जो हैं विपक्ष की बोलती बंद करने वाले हैं और विपक्ष की बोलती इस तरीके से बंद करते हैं जवाब दे करके। और कल दो शब्द जो देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की जुबान कैंची की तरह चलती है, वो कल दो शब्द नहीं बोल पाए, क्योंकि विपक्ष ने इस तरह घेरा कि बड़बोले मोदी पूरी तरीके से खामोश बैठे रहे। और जब खामोश बैठे रहे तो तमाम तस्वीरें भी सामने आ रही हैं। विपक्ष के नेताओं के किन किन की फोन टैपिंग करा रहे थे वो नाम भी सामने आए हैं, जिसमें राहुल गांधी का भी नाम शामिल है, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का नाम भी सामने आ रहा है और साथ ही साथ उद्धव ठाकरे का भी नाम सामने आ रहा है। जबरदस्त तरीके से प्रतिक्रिया कांग्रेस की तरफ से, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की तरफ से और साथ ही साथ जो प्रक्रिया आई है संजय राउत की, उसने मोदी सरकार को हिला करके रख दिया है। इस पर ज्यादा ना बात करते हुए आज सुबह ही एक ट्वीट राहुल गांधी ने किया और लिखा, उसके डर पर हंसी आती है, ये भारतीय जासूस पार्टी है। तो आप देख सकते हैं कितना जबरदस्त तंज राहुल गांधी ने किया है। और वहीं प्रियंका गांधी ने भी इस पर तमाम बातें लिखी हैं और कांग्रेस के नेता मुखर होकर के भारतीय जनता पार्टी को घेरने का काम कर रहे हैं। राहुल गांधी ने सोमवार को ट्वीट किया, उसके डर पर हंसी आती है। ये भारतीय जासूस पार्टी है। इससे पहले आज सुबह भी उन्होंने ट्वीट किया था, हम जानते हैं कि वे आपके फोन में सब कुछ पढ़ रहे हैं। कांग्रेस ने ये मांग उठाई है कि कई प्रमुख व्यक्तियों और पत्रकारों का कथित फोन पर टैप किए जाने के मामले में स्वतंत्र जांच होनी चाहिए। वहीं कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी सरकार पर सवाल उठाते हुए लिखा, पेगासस के जरिए जासूसी से जुड़े खुलासे बहुत ही घिनौनी कारगुजारियां की तरफ इशारा करता है। अगर ये सच है तो मोदी सरकार संविधान द्वारा देशवासियों को दिए गए निजात के अधिकार पर गंभीर और खतरनाक हमला कर रही है। इससे लोकतंत्र तो नष्ट होगा ही, ये देशवासियों की निजता के अधिकार को कई स्तर पर नुकसान पहुंचाएगा। आपको बता दें, इससे पहले कांग्रेस पार्टी ने इस मुद्दे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि गृह मंत्री अमित शाह को इस्तीफा दे देना चाहिए। कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा, नरेंद्र मोदी जी ने डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, लेकिन वे इसे सर्विस लांस इंडिया बना रहे हैं। चौधरी ने कहा कि पीएम मोदी के खिलाफ जो भी आवाज उठाने की हिम्मत करता है उसके खिलाफ पेगासस का इस्तेमाल किया जाता है। राहुल गांधी कहते हैं कि हम बीजेपी से नहीं डरते हैं, इसलिए उनके खिलाफ भी जासूसी हो रही है। हम लोकसभा के अंदर जोर शोर से इस मुद्दे को उठाएंगे। वहीं कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने सवाल उठाया कि भारत में विपक्ष के नेता राहुल गांधी, चुनाव आयोग, खुद के मंत्रियों और पत्रकारों की जासूसी करवाना देशद्रोह नहीं तो क्या है? भारत ने पेगासस सॉफ्टवेयर कब खरीदा और इस पर कितने पैसे खर्च किए हैं? देश में आंतरिक सुरक्षा की जिम्मेवारी अमित शाह की है, तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए और इस मामले में प्रधानमंत्री की भूमिका की भी जांच होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये सॉफ्टवेयर बिना आपकी मर्जी के, बिना आपके स्मार्टफोन के कैमरा, ऑडियो, आपकी बातचीत को हैक कर लेता है। आपकी बेटी, आपकी पत्नी के फोन के अंदर सरकार ये प्राइवेसी सॉफ्टवेयर डाल सकती है। आप बेडरूम के अंदर क्या बातें कर रहे हैं पेगासस डालकर, वो सब मोदी सरकार सुनना चाहती है। अगर ये राष्ट्रीय सुरक्षा से खिलवाड़ नहीं तो क्या है? पत्रकारिता संबंधी पेरिस स्थिति गैर लाभकारी संस्था, तमाम लोगों ने खुल करके जो है मोदी सरकार के खिलाफ बिगुल फूंक दिया है जासूसी कांड पर। ये तो कांग्रेस की बात हुई। कांग्रेस के साथ साथ शिवसेना ने भी महाराष्ट्र में मोदी सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट किया, जिस पर संजय राउत ने भी बड़ा बयान दिया है। आपको बता दें कि इजरायली कंपनी के सॉफ्टवेयर पेगासस के जरिए राजनेताओं से लेकर पत्रकारों तक की जासूसी हो रही है, जिस पर शिवसेना के प्रवक्ता संजय राउत ने जासूसी मामले पर सोमवार को मीडिया से बात करते हुए कहा कि ये देश की सुरक्षा के साथ सबसे बड़ा खिलवाड़ है। महाराष्ट्र में भी हमारी सरकार बन रही थी तो टैपिंग का मामला सामने आया था। राउत ने आगे कहा कि इस बार विदेशी कंपनी करवा रही है। मुझे लगता है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे का भी फोन टैप हुआ है, हो तो मुझे आश्चर्य नहीं। संसद सत्र शुरू होने से पहले शिवसेना प्रवक्ता ने आगे कहा कि पार्लियामेंट में इस मुद्दे को उठाएंगे। पीएम मोदी और गृह मंत्री सामने आकर इस पर अपना स्पष्टीकरण जब तक नहीं देते हम चुप बैठने वाले नहीं हैं। इससे पहले फोन टैपिंग मामले को लेकर एआईएमआईएम के चीफ बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने भी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए उस पर हमला किया। ओवैसी ने सरकार से सवाल पूछा है कि फोन हैकिंग के लिए पेगासस सॉफ्टवेयर हैकिंग है, टैपिंग नहीं। उन्होंने कहा कि हैकिंग एक अपराध है, फिर चाहे ये किसी शख्स ने किया हो या किसी सरकार ने। उन्होंने सरकार से दो टुक शब्दों में कहा कि सरकार को दो बातें जरूर बतानी होंगी। पहली ये कि क्या उसने एनएसओ स्पाईवेयर का उपयोग किया, क्या सरकार ने न्यूज रिपोर्ट्स के लिए नामों को दायरे में लिया था या नहीं। पेगासस मामले पर रिटायर आईएएस सूर्य प्रताप सिंह ने ट्वीट कर सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि अच्छे अच्छे फंसे थे जासूसी के जाल में, पत्रकार, विपक्ष के नेता, सुप्रीम कोर्ट के जज तक को नहीं छोड़ा गया। उन्होंने आगे सवाल करते हुए कहा कि आखिर इन सब की फोन टैपिंग क्यों कराई जा रही थी, क्या खतरा था, वाणी पर पहरे लगा दिए, लोकतंत्र की गर्दन मरोड़ रखी थी। आपको बता दें कि दरअसल वॉशिंगटन पोस्ट और the guardian अखबार के दावों के मुताबिक देश में 40 से ज्यादा पत्रकार, 3 प्रमुख विपक्षी नेताओं, एक संवैधानिक पदाधिकारी, नरेंद्र मोदी सरकार में 2 पदासीन मंत्री, सुरक्षा संगठनों के वर्तमान और पूर्व एवं अधिकारी और बड़ी संख्या में कारोबारियों की जासूसी की गई। The guardian और वॉशिंगटन पोस्ट ने एक रिपोर्ट के जरिए आरोप लगाया है कि दुनिया की कई सरकारें एक खास पेगासस नाम के सॉफ्टवेयर के जरिए मानवाधिकार कार्यकर्ताओं, पत्रकारों और तमाम लोगों की निगरानी करने के लिए इसका इस्तेमाल करती है। उस डेटा को मोदी सरकार ने कितने दामों में इजराइल से खरीदा है, इन बातों की भी जांच होनी चाहिए। और मोदी सरकार इस जासूसी कांड में ना कि कांग्रेस की तरफ से घिरती हुई नजर आ रही है। इस पर मुखर हो करके शिवसेना ने भी हल्ला बोल दिया है। तो ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने भी सरकार को आड़े हाथ लिया है। आखिरकार क्या मजबूरी थी सरकार की जो ये जासूसी कांड कराने की नौबत आ गई। मैं ऐसी ही खबरों से रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।